एक ऐसा एक्टर जिसे सरकार ने फांसी की सज़ा सुना दी, वो किस तरह सरकार को चकमा देकर मौत के मुंह में जाने से बचा और फिर किस तरह उसने अकेले अपने दम पर एक पूरी फिल्म इंडस्ट्री खड़ी कर दी। यह अद्भुत कहानी अपने आप में अविश्वसनीय है, अकल्पनीय है, अविस्मरणीय है। किसी की ज़िंदगी की पूरी कहानी को केवल एक वीडियो में समेट देना मुश्किल है। मुश्किल है, नामुमकिन नहीं। आज मैं आपके लिए bollywood के aansuon ka kanastar के नाम से मशहूर actor nazir hussain की ज़िंदगी की अद्भुत कहानी लेकर आया हूं, जिसे सुन आप हैरत में पड़ जाएंगे। nazir hussain का जन्म 15 मई सन 1922 को उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले के उसिया गांव में हुआ था। नाजिर के अब्बू साहबजादा खान एक गरीब किसान थे। उनका पूरा परिवार अपनी ज़मीन पर जमकर खेती किया करता था, मगर क्रूर ज़मींदार ने उनकी ज़मीन उनसे छीन ली। अब नाजिर के अब्बू के पास उनके परिवार को खाना खिलाने के लिए पैसों का कोई स्रोत न बचा, इसीलिए वो अपने पूरे परिवार को साथ लेकर उशिया गांव से लखनऊ शहर जा पहुंचे और लखनऊ रेलवे स्टेशन पर गार्ड की नौकरी करने लगे। नाजिर लखनऊ में ही पले बढ़े। नाजिर ने स्कूली शिक्षा तो ज़्यादा नहीं ली, मगर तहजीब के शहर लखनऊ में रहने के कारण उर्दू शेरो शायरी पढ़ने और रंगमंच देखने का चस्का लग गया उनको। जब जवानी की दहलीज पे पहुंचे तो अब्बू ने अपनी सिफारिश से उन्हें भी रेलवे में नौकरी दिलवा दी और नाजिर भी अपने अब्बू के साथ लखनऊ रेलवे स्टेशन पर फायरमैन की नौकरी करने लगे। लेकिन इस नौकरी में उन्हें मज़ा नहीं आ रहा था। इस नौकरी से वो जल्दी ही उकता गए। इसी दौरान द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो गया। नाजिर को कुछ जोखिम भरा करने और ज़्यादा पैसा कमाने का ये अच्छा रास्ता नजर आया और उन्होंने फायरमैन की नौकरी छोड़ ब्रिटिश इंडियन आर्मी को ज्वाइन कर लिया। उन्हें लड़ाई लड़ने के लिए सिंगापुर भेज दिया गया। सिंगापुर में कुछ वक्त रहने के बाद उनकी पोस्टिंग मलेशिया कर दी गई। मलेशिया में एक जापानी टुकड़ी के साथ आमने-सामने की लड़ाई में उनकी बटालियन हार गई और जापानी सैनिकों ने नाजिर को कैद कर लिया और उन्हें युद्धबंदी गृह में डाल दिया। युद्धबंदी गृह में नाजिर की मुलाकात हुई जापानी फौज की अलायंट आज़ाद हिंद फौज के एक सिपाही से।
उसकी बातों के ज़रिए नाजिर नेताजी सुभाष चंद्र बोस के विचारों से बहुत प्रभावित हो गए। उन्होंने उस सिपाही से कहा कि वो भी आज़ाद हिंद फौज में शामिल होना चाहते हैं। जापानी फौज ने उन्हें छोड़ दिया और वो सैनिक उन्हें नेताजी सुभाष चंद्र बोस से मिलाने के लिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस के पास पहुंचा। नाजिर ने नेताजी से इल्तिजा की कि नेताजी उन्हें भी आज़ाद हिंद फौज का एक सिपाही बना ले। नेताजी ने उनकी बात मान ली और उन्हें आज़ाद हिंद फौज में शामिल कर लिया। चूँकि नाजिर बहुत अच्छा पढ़ते लिखते थे, इसलिए सुभाष बाबू ने नाजिर को आज़ाद हिंद फौज के प्रचार प्रसार का काम भी सौंप दिया। नाजिर अपने एक इंटरव्यू में बताते हैं कि साल 1944 में सुभाष बाबू के जन्मदिन पर उन्होंने सुभाष बाबू, आज़ाद हिंद फौज और तमाम क्रांतिकारियों को ट्रिब्यूट देता हुआ एक नाटक लिखा। उसका नाम था बलिदान, और अपने साथी सैनिकों के साथ मिलकर सुभाष बाबू के सामने उस नाटक का मंचन किया। नाजिर हंसते हुए कहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में उनकी डायरेक्शन, उनकी राइटिंग और उनकी एक्टिंग के लिए सबसे अच्छा कॉम्प्लीमेंट वो था जब नाटक के खत्म होने के बाद नेताजी सुभाष चंद्र बोस खड़े होकर तालियां बजा रहे थे। जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ तब आज़ाद हिंद फौज के दूसरे सिपाहियों की तरह नाजिर को भी कैद कर लिया गया। नाजिर को तो अंग्रेज सरकार ने फांसी की सज़ा सुना दी। मशहूर अखबार दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के मुताबिक नाजिर को लाल किले के अंदर फांसी दी जाने वाली थी। पुलिस नाजिर को फांसी के लिए दिल्ली ले जा रही थी। रास्ते में कुछ क्रांतिकारियों को मालूम चला कि इस ट्रेन में आज़ाद हिंद फौज का एक सिपाही है जिसे लाल किले के अंदर फांसी दी जाने वाली है। उन क्रांतिकारियों ने बीच रास्ते में ट्रेन पर हमला कर दिया और नाजिर को पुलिस के चंगुल से छुड़ा लिया। इस तरह नाजिर फांसी के फंदे पर लटकने से बच गई। इसके बाद इन्हीं क्रांतिकारियों के साथ मिलकर नाजिर ने फिर से अंग्रेजी सत्ता के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करनी शुरू कर दी। नाजिर की एक बार फिर से खोजबीन शुरू हुई और एक बार फिर नाजिर धर लिए गए। इस बार अंग्रेजों ने नाजिर को उनके सक्रिय इलाके से दूर सुदूर हावड़ा जेल में बंद कर दिया। नाजिर को अंग्रेजों ने केवल कैद ही किया था, मगर पूरे गाजीपुर में यह अफवाह फैल गई कि नाजिर अंग्रेजों की गोली से मारे गए। जब यह खबर उनके गांव ऊसिया पहुंची तो हड़कंप मच गया। उनके घर में रो रो कर सबका बुरा हाल हो गया। इधर जेल में कैद नाजिर सोच रहे थे कि बड़े दिनों से उनकी खोज खबर उनके घर तक नहीं पहुंची है, वहां जरूर मातम छा गया होगा। वो अपनी खोज खबर अपने घर वालों तक पहुंचाना चाहते थे, मगर कैसे बताएं अपने घर वालों को कि वो मरे नहीं हैं, जिंदा हैं।
इसी बीच नाजिर की जेल शिफ्टिंग की जाने लगी। उन्हें हावड़ा जेल से दिल्ली की सेंट्रल जेल में शिफ्ट किया जाने लगा। पुलिस नाजिर को ट्रेन से दिल्ली लेकर जा रही थी। रास्ते में दिलदार नगर स्टेशन पड़ा। जब ट्रेन दिलदार नगर स्टेशन पर खड़ी हुई थी तो नाजिर ने देखा कि प्लेटफॉर्म पर कुछ ऐसे लोग खड़े हैं जो उनके गांव ऊसिया के रहने वाले हैं। नाजिर ने सोचा कि अगर इनको ये बात मालूम चल जाए कि नाजिर जिंदा हैं तो ये ज़रूर उनके घर वालों तक इस बात को पहुंचा देंगे, मगर पुलिस के सामने वो उनसे बात कैसे करें। आखिर में नाजिर को एक उपाय सूझा। उन्होंने अपने बगल के एक हवलदार से कविता लिखने के लिए एक कागज़ और कलम मांगा। उसने नाजिर का मजाक उड़ाते हुए एक कागज़ और एक कलम दे दी। नाजिर ने उस कागज़ पर कविता नहीं लिखी, खत लिखा, जिसमें उन्होंने ये लिखा कि वो मरे नहीं हैं, जिंदा हैं, अंग्रेज़ों की कैद में हैं। खत खत्म कर ही रहे थे कि ट्रेन की सीटी बज गई। ट्रेन प्लेटफॉर्म पर मूव होना शुरू हो गई। नाजिर ने जल्दी से कागज़ की पुड़िया बनाई, पुलिस वालों की आंख बचा। उन्होंने जल्दी से ट्रेन की खिड़की के बाहर अपना हाथ निकाल पुड़िया को बाहर प्लेटफॉर्म पर फेंक दिया और जोर से चिल्लाए, या अल्लाह! पुलिस वालों ने तुरंत नाजिर की ओर चौंक के देखा तो नाजिर ने उनसे कहा कि उनके पेट में अचानक बहुत तेज दर्द शुरू हो गया, इसलिए उनकी चीख निकल गई। इधर नाजिर के या अल्लाह कहने से उन लोगों की नज़र तुरंत उधर गई जिधर से यह आवाज़ आई थी। नाजिर की बोगी उन लोगों से आगे निकल गई, मगर उन्हीं लोगों में से एक आदमी को शक हुआ, वो नाजिर था क्या? उसकी शक्ल कुछ कुछ नाजिर ऐसी लग रही थी। अचानक उसने देखा वहां प्लेटफॉर्म पर एक पुड़िया सी पड़ी हुई है। वो गया और उसने वो पुड़िया उठा ली, कागज को खोला तो नाजिर का खत पढ़ लिया। वो जान गया कि नाजिर जिंदा है। जैसे ही उसने ये बात अपने साथियों को बताई, ये सब उस कोयले के ट्रेन के पीछे दौड़ पड़े ताकि नाजिर को छुड़ा ली। मगर कोयले की ट्रेन के पीछे दौड़ पड़ने से नाजिर को छुड़ाया थोड़ी जा सकता था। मगर इस कदम से नाजिर के घर वालों तक ये बात पहुंच गई कि नाजिर जिंदा हैं, मरे नहीं हैं, और उन्होंने चैन की सांस ली। नाजिर कैद में ही रहे, तब तक कैद में रहे जब तक 15 अगस्त सन 1947 को मुल्क आज़ाद नहीं हो गया। आज़ादी के बाद जैसे सब क्रांतिकारियों को रिहा किया गया, नाजिर को भी रिहा किया गया। नाजिर के गांव के अधिकांश मुसलमान पाकिस्तान जाने के लिए अपना सामान बांध रहे थे। उन्होंने नाजिर से भी अपना सामान बांधने को कहा, लेकिन नाजिर अपने आप को मां भारती का सच्चा सपूत मानते थे।
उन्होंने पाकिस्तान जाने से साफ इनकार कर दिया। नाजिर को अब बस एक दिक्कत थी कि उनके पास कोई नौकरी न थी। उन दिनों देश में चर्चा जोरों पर थी कि तत्कालीन नई गठित भारत सरकार आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों को आधिकारिक भारतीय सेना में शामिल करेगी। नाजिर को लगा चलो अच्छी बात है, उन्हें नौकरी मिल जाएगी, लेकिन भारत सरकार ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। अब नाजिर बड़ी मुश्किल में फंस गए। पैसे कमाने का उनके पास कोई साधन नहीं था, ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं थे, क्या करते? आज़ाद हिंद फौज में उनके साथ रह चुके उनके एक सैनिक दोस्त ने उनसे कहा कि क्यों ना वो सुभाष चंद्र बोस के बड़े भाई शरद चंद्र बोस के पास कलकत्ता चले जाएं, शायद वो उनकी कुछ मदद कर दे। नाजिर उसकी बात मान कलकत्ता पहुंच गए। शरद चंद्र बोस उनकी कुछ मदद तो ना कर सके, मगर उन्होंने नाजिर से कहा कि तुम नाटक वगैरह अच्छा लिख लेते हो, नाटक वगैरह लिखकर उसका मंचन करो, इससे कुछ पैसे कमा लोगे। नाजिर को ये तजवीज़ पसंद आई। उन्होंने कलकत्ता में गली गली, नुक्कड़ नुक्कड़, चौराहों चौराहों पर ऐसे नाटक करने शुरू कर दिए। ये नाटक आमतौर से आज़ाद हिंद फौज के उनके अनुभवों पर आधारित होते थे। एक दिन नाजिर एक चौराहे पर एक नाटक कर रहे थे, उसका नाम था सिपाही का सपना। नाटक के दौरान नाजिर पर नज़र पड़ गई कलकत्ता के मशहूर न्यू थिएटर्स के मालिक बी एन सिरकार की। बी एन सिरकार ने नाजिर से कहा कि वो उनके न्यू थिएटर्स में आके काम करें। नाजिर को ये तजवीज़ अच्छी लगी। वो अब बी एन सरकार के न्यू थिएटर्स में काम करने लगे। एक दिन न्यू थिएटर्स में बी एन सरकार से मिलने आए bollywood के मशहूर डायरेक्टर बिमल रॉय, जो कि उन दिनों नेताजी सुभाष चंद्र बोस पर एक फिल्म बनाना चाहते थे और कंटेंट की ऑथेंटिसिटी के लिए आज़ाद हिंद फौज से जुड़े किसी व्यक्ति की तलाश कर रहे थे। जब उन्हें मालूम चला कि नाजिर तो आज़ाद हिंद फौज में सिपाही ही रह चुके हैं और सुभाष चंद्र बोस के साथ भी उनके अच्छे संबंध थे, तो वो बहुत खुश हुए। उन्होंने नाजिर को अपनी फिल्म निर्माण में साथ काम करने को कहा। नाजिर ने अब तक किसी फीचर फिल्म में काम नहीं किया था, उनका मन भी नहीं था, उन्होंने मना कर दिया। मगर बिमल रॉय के बहुत समझाने मनाने के बाद आखिरकार नाजिर राजी हो गए। इस फिल्म का नाम था पहला आदमी। ये आज़ाद भारत में नेताजी सुभाष चंद्र बोस पर बनने वाली पहली फिल्म थी। इसकी कहानी भी नाजिर ने लिखी थी, डायलॉग्स भी नाजिर ने लिखे थे और नाजिर ने इसमें अभिनय भी किया था। इस फिल्म में नाजिर ने आज़ादी की लड़ाई में नेताजी सुभाष चंद्र बोस के योगदानों को तो दिखाया ही था, साथ ही उन आम लोगों के योगदानों के बारे में भी बताया था जिन्होंने आज़ाद हिंद फौज के आज़ादी के सपने को पूरा करने के लिए उनकी मदद की थी।
इस फिल्म में नाजिर ने एक लव स्टोरी का एंगल भी दिखाया था। साल 1951 में रिलीज होने वाली ये फिल्म सुपर डुपर से भी ऊपर हिट साबित हुई। इस फिल्म के रिलीज होने के बाद नाजिर बिमल रॉय की फिल्मों के रेगुलर एक्टर बन गए। परिणीता हो, सुजाता हो, बिमला या अनुराधा हो, नाजिर बिमल रॉय की हर फिल्म में नजर आते। बिमल रॉय ही की Do Beegha Zameen में एक रिक्शे वाले के किरदार के तौर पर नाजिर ने दर्शकों के दिलों पर अपनी अमिट छाप छोड़ी। अब दूसरे डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स भी नाजिर को अपनी अपनी फिल्मों में साइन करने लगे, जिसके तहत 50 के दशक में नाजिर ने जीवन ज्योति, समाज, बंदिश, भाई भाई, बाप बेटी, दो रोटी, Devdas, काला पानी, इंस्पेक्टर, मुसाफिर, न्यू दिल्ली, नया दौर, रागिनी, यहूदी, परवरिश, कन्हैया, कंगन, संतन और परख जैसी कई फिल्मों में काम किया। साल 1960 में एक अवार्ड फंक्शन के दौरान नाजिर की मुलाकात हो गई भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से। नाजिर बड़े लंबे चौड़े हट्टे कट्टे थे। उनकी सुडौल कदकाठी को देख राजेंद्र बाबू ने उनसे कहा, आप पंजाबी हैं क्या? जब उन्हें मालूम चला कि नहीं, नाजिर तो गाजीपुरिया हैं, तब उन्हें लगा अरे ये तो अपने इलाके का आदमी है, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद भी बिहार के रहने वाले। फिर इन दोनों ने अपने इलाके की बोली भोजपुरी में बात करनी शुरू कर दी। बातों बातों में राजेंद्र बाबू ने nazir hussain से कहा, भोजपुरी में फिल्में क्यों नहीं बनती? इतने सारे लोग भोजपुरी बोलते हैं, एक बहुत बड़ी जनसंख्या जो भोजपुरी बोलती है, बिहार के लोग, पूर्वी उत्तर प्रदेश के लोग, बहुत से लोग हैं जो भोजपुरी बोलते हैं, तो भोजपुरी में फिल्में काहे नहीं बनती? nazir hussain के दिमाग में ये बात खटक गई। उन्होंने फैसला कर लिया कि वो भोजपुरी में फिल्म बनाएंगे। कुछ दिनों पहले उन्होंने एक कहानी लिखी थी विधवा पुनर्विवाह पे। उन्होंने वो स्क्रिप्ट बिमल रॉय को दे दी थी। बिमल रॉय को वो स्क्रिप्ट बहुत पसंद आई थी और वो उस पर फिल्म भी बनाने वाली थी। अगले ही दिन नाजिर ने बिमल रॉय से वो स्क्रिप्ट मांग ली। बिमल रॉय ने कहा, क्यों, इस पर तो मैं एक फिल्म बनाने वाला हूँ। नाजिर ने कहा, अब इस पर मैं फिल्म बनाऊंगा, वो भी भोजपुरी में। बिमल रॉय ने अपनी आंखें फाड़ कर कहा, भोजपुरी ये कौन सी लैंग्वेज है? नाजिर ने हंसते हुए कहा, ये राष्ट्रपति की लैंग्वेज है। लेकिन फिल्म बनाने के लिए उसमें भारी भरकम मात्रा में पैसों की ज़रूरत होती है। भोजपुरी फिल्म में इन्वेस्ट करने के लिए नाजिर को कोई प्रोड्यूसर नहीं मिल रहा था और यही नाजिर की सबसे बड़ी कश्मकश थी। इसी पसोपेश में वो पड़े हुए थे।
इन्हीं दिनों बिहार के आरा जिले में एक बहुत बड़े बिजनेसमैन रहा करते थे। उनका नाम था विश्वनाथ प्रसाद शाहबादी। उनकी कोयले की खदानें थीं, जूतों की फैक्ट्री थी, धनबाद और गिरिडीह जैसे शहरों में उनके सिनेमा घर चलते थे। इसके अलावा उनका राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से भी बहुत अच्छा परिचय था। आप कहेंगे कैसे? दरअसल साल 1938 में उन्होंने राजेंद्र बाबू से 6000 यार्ड खादी का कपड़ा खरीद लिया था 15,000 रुपयों में। ये उनका आज़ादी की लड़ाई में अपना एक योगदान देना था। तभी से राजेंद्र बाबू से उनका बहुत अच्छा परिचय हो गया था। इसी दौरान राजेंद्र प्रसाद ने विश्वनाथ प्रसाद शाहबादी को भी एक पत्र लिखा, जिसमें उन्होंने कहा कि वो चाहते हैं कि विश्वनाथ एक भोजपुरी फिल्म बनाने के लिए उसमें पैसा लगाएं, एक भोजपुरी फिल्म बनाएं। विश्वनाथ को भी ये आइडिया अच्छा लगा, बिल्कुल भोजपुरी में फिल्म बननी चाहिए, लेकिन वो पैसा लगा सकते हैं, फिल्म बनाना उन्हें नहीं आता, पैसा वो जितना चाहे लगा दें। फिल्म बनाने वाले को ढूंढने के लिए विश्वनाथ बिहार से पहुंचे बंबई। बंबई में एक फिल्म स्टूडियो की कैंटीन में बैठकर वो नाश्ता कर रहे थे और अपने सेक्रेटरी से फिल्म निर्माण संबंधी बातें कर रहे थे। उन्हीं के बगल वाली टेबल पर बैठे चाय पी रहे nazir hussain उनकी सारी बातों को सुन रहे थे। nazir hussain को लगा कि ये शख्स फिल्म निर्माण के बारे में काफ़ी सीरियस लगता है। नाजिर ने उनसे बात करनी शुरू की। जब नाजिर को मालूम चला कि वो भी बिहार के रहने वाले हैं, उन्हें भी राजेंद्र प्रसाद ने पत्र लिखा था, वो भी भोजपुरी फिल्म बनाना चाहते हैं, उसके लिए जितना चाहो पैसा लगाने को तैयार हैं, तब तो नाजिर को यही लगा कि खुदा ने खुद उनकी मदद के लिए विश्वनाथ को मसीहा बनाकर भेज दिया है। उन्होंने भी विश्वनाथ को अपने नेक इरादे बताए। दोनों एक दूसरे से मिल बहुत खुश हुए। दोनों ने फैसला किया कि 1.5 लाख रुपए में एक भोजपुरी फिल्म बनकर तैयार हो जाएगी। विश्वनाथ ने उसी वक्त अपनी जेब से 10,000 रुपए, जितना उनके पास कुल रोकड़ा था, सारा नाजिर को पेशगी दे दिया। दोनों ने फैसला किया कि इस फिल्म का नाम होगा गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ाइबो। इस फिल्म के डायरेक्टर और स्क्रीन प्ले राइटर खुद नाजिर थे। नाजिर इसमें एक्ट भी करने वाले थे। इस फिल्म में बतौर हीरो नाजिर ने चुना एक्टर आशिम कुमार को। बतौर हीरोइन उन्होंने चुना bollywood एक्ट्रेस कुमकुम को। फिल्म के गाने लिखे मशहूर bollywood लिरिसिस्ट शैलेंद्र ने और उन भोजपुरी गानों को गाया मोहम्मद रफ़ी और लता मंगेशकर ने। फिल्म का मुहूर्त शॉट पटना के शहीद स्मारक में शूट किया गया। इसके बाद पटना से तकरीबन 16 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद बिहता गांव के आसपास फिल्म की पूरी शूटिंग हुई। फिल्म पूरी होते होते 1.5 लाख का बजट 5 लाख तक पहुंच गया। फिल्म की कहानी कुछ यूं थी, हीरो आशिम कुमार को हीरोइन कुमकुम से प्यार हो जाता है।
हीरोइन बहुत ही गरीब घर की होती है, मगर फिर भी हीरो उससे शादी करना चाहता है। मगर हीरो के पिता लड़की के घर वालों के सामने भारी भरकम दहेज की मांग रख देते हैं। इतना भारी भरकम दहेज कि उनकी औकात नहीं थी दहेज देने की। हीरो ने अपने पिता से कहा कि अगर वो लोग इतने गरीब हैं तो उनसे दहेज मत मांगे, मगर उसके पिता ने उससे कहा कि वो दहेज लेकर ही उसकी शादी करेंगे, अगर दहेज नहीं मिला तो उस लड़की से उसकी शादी भी नहीं होगी। हीरो नाराज़ होकर घर से चला जाता है। इस बीच हीरोइन की शादी एक साठ साल के बुढ़े से कर दी जाती है। वो बुढ़ा भी चंद दिनों बाद मर जाता है। अब उसके परिवार वाले हीरोइन को बहुत तंग करने लगते हैं। परेशान होकर वो आत्महत्या की कोशिश करती है, मगर कर नहीं पाती। आखिरकार मजबूरी में वो कोठे पे पहुंच जाती है और एक नाचने वाली बन जाती है। संयोग से कुछ समय बाद हीरो भी लड़खड़ाता हुआ उसी कोठे पे पहुंच जाता है। वहां वो अपनी प्रेमिका को नाचने वाली के तौर पे देखता है। वहीं पर इन दोनों में फिर से एका हो जाता है। इसके बाद हीरो के पिता इन दोनों से माफ़ी मांगते हैं और फिर इन दोनों की शादी हो जाती है, खुशी खुशी हैप्पी एंडिंग। जब इस फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग कर राजेंद्र प्रसाद को दिखाया गया तो राजेंद्र बाबू के चेहरे पर कुछ तनाव की लकीरें उभर आईं। राजेंद्र बाबू ने nazir hussain से कहा, ये इस फिल्म में लड़की का कोठे पर नाचने वाली बन जाना क्या जरूरी था? नाजिर ने कहा, जी, इसका कारण है कि लड़की बेचारी पढ़ी लिखी नहीं थी, वो और कोई काम कर नहीं पा रही थी, मजबूरी में उसे कोठे पर नाचने वाली बनना पड़ा। नाजिर के मुताबिक इस घटना को फिल्म में दिखाने का उनका एक उद्देश्य बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश के गांवों में रूढ़िवादी लोगों को लड़कियों की शिक्षा के प्रति जागरूक करने का भी था। बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश के गांवों में लड़कियों की शिक्षा के प्रति घोर लापरवाही के साथ-साथ इस फिल्म ने समाज की एक और कुरीति पर कुठाराघात किया, वो थी विधवा पुनर्विवाह। इस फिल्म में विधवा पुनर्विवाह दिखाया गया, जो तब साठ के दशक में बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश के गांवों में बहुत बड़े बवाल का कारक माना जाता था। जब ये फिल्म रिलीज हुई तो पूरे देश में हड़कंप मच गया। बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोगों को पहली बार पर्दे पर अपनी नुमाइंदगी करते चेहरे नजर आए, अपनी बोली बोली जाने वाले लोग नजर आए, अपने परिधान पहनने वाले लोग नजर आए, अपने इलाके के दृश्य नजर आए। कभी पटना का गोलघर चौराहा दिखा तो कभी आरा का रेलवे स्टेशन नजर आया। इस फिल्म में nazir hussain का एक सीन बहुत लोकप्रिय हुआ, जिसमें नाजिर गांव के लोकल शराबखाने में बैठ शराब का खाली गिलास देख रहे हैं बड़े ध्यान से। जब दोस्तों ने उनसे इसकी वजह पूछी तो नाजिर ने बड़ी गंभीरता से उस शराब की गिलास को देखते हुए कहा, हम देखत बानी कि कितना गहिर बा, यही में हमार घर दुआर खेत बाड़ी सब डूब गया। फिल्म ने बिहार और उत्तर प्रदेश में तो कमाई के रिकॉर्ड तोड़ ही डाले, साथ ही भोजपुरी में फिल्म बनना उस वक्त देश में इतना अनोखा था कि दूसरे राज्यों में भी लोग कौतुकवश इस फिल्म को देखने लगे। बम्बई के इंपीरियल सिनेमा में ये फिल्म छः हफ्तों तक लगातार हाउसफुल रही। दिल्ली में सरकार के कैबिनेट मंत्रियों के लिए इस फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग की गई, जिसमें लाल बहादुर शास्त्री और जगजीवन राम जैसे मंत्रियों ने यह फिल्म देखी। गंगा मैया तोहरे पियरी चढ़ाइबो ने भोजपुरी सिनेमा की नींव रख दी। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री तैयार होने लगी। प्रोड्यूसर्स भोजपुरी फिल्म बनाने के लिए पैसे इन्वेस्ट करने लगे, कई भोजपुरी फिल्में बनने लगी। nazir hussain ने भी हमार संसार वीरान, रूस गए सैया हमार जैसी भोजपुरी फिल्में बनाई। और ऐसा नहीं था कि नाजिर अगर भोजपुरी सिनेमा में काम कर रहे थे, भोजपुरी सिनेमा में एक्टिव थे, भोजपुरी फिल्में बना रहे थे तो हिंदी फिल्मों से उन्होंने किनारा कर लिया था ना। साठ और सत्तर के दशक में nazir hussain ने बम्बई का बाबू, श्रीमान सत्यवादी, छाया, असली नकली, आस का पंछी, प्रेम पुजारी, लीडर, राम और श्याम, गंगा जमुना, चंदन का पालना, साहिब बीवी और गुलाम, भूत बंगला, दिल ही तो है, हीरा, बहू रानी, कश्मीर की कली, समाज को बदल डालो, गीत, कटी पतंग, जुगनू, ज्वार भाटा, शर्मीली, हमजोली, कैद, धर्मात्मा, दिलदार, मेरे जीवन साथी, चरस, अनुराग, आग, महबूबा, अमर अकबर एंथनी और द बर्निंग ट्रेन जैसी 400 से ज़्यादा हिंदी फिल्मों में काम किया। नाजिर अधिकतर फिल्मों में पीड़ित पिता या मजबूर दादा जैसे किरदार निभाया करते थे। पर्दे पर जिस नेचुरलिटी के साथ नाजिर रोते थे उसकी मिसाल bollywood में आज तक दी जाती है। इसी वजह से हर फिल्म में नाजिर पर एक ना एक रोने की सीन जरूर फिल्माई जाती थी। वो हर फिल्म में रोते थे, इतना रोते थे, इसी वजह से उन्हें bollywood का aansuon ka kanastar कहा जाने लगा। अस्सी के दशक की शुरुआत से nazir hussain फिल्मों में कम काम करने लगे और इसका कारण था कि उनका स्वास्थ्य अब खराब रहने लगा था। साल उन्नीस सौ छियासी में रिलीज होने वाली फिल्म लव एंड गॉड उनकी आखिरी हिंदी फिल्म साबित हुई। इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी की रात नाजिर अपनी एक भोजपुरी फिल्म के स्क्रीन प्ले पे काम कर रहे थे, इतनी बीमारी हालत में भी। तभी रात के अंधेरे में अचानक उनके दिल पर हार्ट अटैक का जोर पड़ा और नाजिर उसी वक्त परलोक सिधार गए। आज hindi cinema एक कलाकार के तौर पर नाजिर की मिसाल देता है तो भोजपुरी सिनेमा उन्हें अपना आदर्श मानता है, क्योंकि आज अगर भोजपुरी सिनेमा का अस्तित्व है तो वो केवल nazir hussain की बदौलत। एक ऐसा एक्टर जिसे सरकार ने फांसी की सज़ा सुना दी, वो किस तरह सरकार को चकमा देकर मौत के मुंह में जाने से बचा और फिर किस तरह उसने अकेले अपने दम पर एक पूरी फिल्म इंडस्ट्री खड़ी कर दी। यह अद्भुत कहानी अपने आप में अविश्वसनीय है, अकल्पनीय है, अविस्मरणीय है।